आप देख रहे हैं बिकेडी नियु जार्खन और मैं हूँ बिकेडी नियु जार्खन के साथ पप्पु यादभारती आज सम्मिधान दिवास है सम्मिधान दिवास के सुब अपसर पर आप सभी को मेरे और से सम्मिधान दिवास की बहुत बहुत बधाई समिधान दिवास के सुबापसर पर देवगर के अमबेट कर पुस्त कालाय में एक समिधान दिवास समारों का आउजन किया गया था इस समारों में विभिन समाज से भी एवम कॉंग्रेस राज़ाद जैमें के नेताओं ने उपस्तित लोगों को समबोधित किया सम्भिधान दिवस है और आज के ही दीन सम्भिधान सभाने हमारे भारतिय सम्भिधान को बस्तूत किया था और आज सम्भिधान की जो दुर्गती हो रही है सम्भिधान के साथ जो खिलवार हो रहा है इसको बचाने के लिए जोकि सम्भिधान है तब हम है इस बात को जहन में रखते हुए संविधान की शुरगषा के लिए संविधान की जानकारी आपनों तक हो इस क्याल से संविधान सभात का संबिधान दिवस का हम लोग आज आईजन किये थे और उसी में हमारे मुट के चिती डॉक्टर विपी जादव जी अपने पूर्ण जानकारी के साथ यहां के लोगों को बोद्परोद किये हैं हम लोगोंने इनकी बातों को सुना, ड्क्र सुनी उसन बाबू भी आये, उनकी बातों को सुना और लगा कि आम जनों तक संबिधान की जानकारी जब नहीं होगी, तो अपने आपको समाज में सही धंक्चे ख़़ा नहीं कर पाएंगे, आगे नहीं लेगा से अगले बात कि संबिधान हमारा अंग्रेजों ने लिखा, ये अंग्रेजों के द्वारा थोपा गया समिधान है, आप टोउ आमेरिका का सम्मेधान साइज जानते हैं वो हमारे सम्मेधान सभा के सदस्यों का तो हमारे समविधान सभा के सद़ से जो से वो प्रोविंचल इसम्बली से इंडिरेक्ट इलेक्ट होकर क्या है तो जो प्रोविंचल इसम्बली से इंडिरेक्ट इलेक्ट होकर क्या है ते क्या वो वैक्ती भी ये नहीं कह सकते हैं कि हम इस देश के लोगों के बहाफ में कोई बात कह रहे हैं, जब अमेरिका में कुछ रिवल्यूशनरी ये बात कह सकते हैं, तो वो क्यों ना कहें, दूसरा, अगर हमारा समविधान शुरू होता है, वी दपीपल अप इंडिया, तो इसमें लोगों को तकलीफ क्या है, तकलीफ है, उन लोगों को है, जो आज भी हमारे लोगों से पूछते हैं, जहां समविधान शुरू होता है, वी दपीपल अप इंडिया, वहां लोगों से पूछते हैं, हम भारत के लोगों से पूछते है तुम कौन भारत के हैं?